नमस्कारम मैं हूँ योगी नित्या वर्सात का मौसम मौनसुन का ये जो दौर है सीजन है ये किसको अच्छा नहीं लगता प्रकृति खुद अपने पूरे उत्सब पर होती है उत्सब मनाती है बारिश की बूंदे जमीन पर आकर के जब गिरती हैं तो मोर ना चुटते हैं प्रकृति पूरी मिल करके इसका आनंद उठाती है लेकिन ये आनंद कई बार हम लोगों के जीवन में कुछ गड़बडियां ले आता है अगर हम इन सावधानियों को अगर ना बरते हैं तो क्योंकि हमारे आयरुवेद में कुछ मौनसुन के रितु के संधरब में वर्शा रितु जब होती है उन दिनों में हमें क्या क्या खाना है क्या क्या नहीं खाना है इसकी बहुत सारी जानकरियां वहां पर उपलब्द हैं जो कि बहुत सारे लोगों के लिए य मालुम नहीं है कि क्या करना चाहिए इस रुटू में विशेश और क्या चीजों का परहेज करना होता है वे लोग जैसे जैसे पहले जैसा रुटीन जीते थे वैसा ही इसमें भी जीते रहते हैं तो फिर होता क्या है, उनको अलग अलग तरह के रोग आ जाते हैं, वात से रिलेटेड, पित से रिलेटेड, कफ से रिलेटेड, क्योंकि इस मौसम में वायू भी बढ़ता है शरीर में, क्योंकि खान पान की जो चीजे होती हैं, उनमें भी वायू तत्व बढ़ जाता है, और और जब वो उनी चीजों को खाते हैं तो फिर शरीर में भी वायू बढ़ जाता है इस सीजन में जैसे ही बारिश होकर हटती है उसके बाद अचानक से कई बार शरीर में पित भी बढ़ जाता है पित यानि बाडी में हीट भी बढ़ जाती है लिवर में बाइल भी बढ़ जा ये तीनों दोश इस मोसम में थोड़ा बढ़ने के चांसिज रहते हैं, हो सकता है कि एक उपित हो जाएं, लेकिन घबराइए नहीं, कुछ आहार में यदि बदलाहट ले आएं, कुछ हम जीवन में, जीने के ढंग में कुछ तैयारियां ऐसी कर लें, और अगर आसपास का बा उनसुन रितु की जो सुन्दरता है, सबको सुन्दर लगती है, बारिश की बूंदी, कई कविताएं इसके उपर बनी हैं, बारिश की उपर, बच्पन के उपर, तो बच्चे तो खास कर इस रितु में नौका बना करके कागज की इसमें चलाते हैं, और उनको बाहर लगता है, भागते हैं बाहर की और, तो फिर माता पिता कई बार उनको रोकते भी हैं, तो ये चीजें कुछ साबधनी अगर रख लें, तो आप इस रितु का पूरा अनंद ले सकते हैं, तो अगले दो चार पाच मिनट में मैं आपको पूरी जान करें दूंगा इसके बार अहर में पत्थे और अपत्थे, क्या सेवन करना है और क्या इसमें नहीं लेना है, पहले बात करते हैं क्या क्या परहेज करने हैं इसमें, सबसे जादा बारिश के रितु में कुछ लारवे, कुछ बैक्टीरिया, कुछ कीडे, मकोडे, अलग अलग तरह के जहरीले भी होते हैं कुछ तो वो पत्तेदार सबजियों के उपर पनपने लग जाते हैं बहुत तेजी से जो कि शायद कई बार उसके अंदर भी रह जाते हैं कई बार उपर एक दुसरे पत्ते पर जा करके वो अपने जो नुकसान करने होते हैं गंदगी फैलानी होती है बीमारियां फैलानी होती हैं वो भी फैला देते हैं इसलिए इस रितु में हरी पत्तेदार सबजियां ना लें जैसे पत्ता गोबी होती है पत्ता गोबी में भी बहुत सारे लारवे पनप जाते हैं और फूल गोबी होती है फूल गोबी को भी आप तत्व बढ़ जाता है गोवी के अंदर तो गोवी जदा खाएंगे तो गैस बनेगी फिर इस रितु में पालक मेथी सरसों का साग ये सब पत्तेदार सबजिया हैं इनको आप आवाइड करिए हलाकि इस मौसम में मक्का ही जो होती है मक्का जिसको आप बोलते हैं उसमें भी क किड़ा आ जाता है गन्ने में भी किड़ा आ जाता है कई लोगों को बहुत कम लोग जानते हैं इस बारे में कि जैसे ही वर्षा रितु आती है गन्ना जो है उसमें भी किड़ा आ जाता है चूंकि हमें प्रकरती ये नहीं कहती कि आप आपकी हम चीजें खराब कर देंगे प्रकर्ति तो यही चाहती है कि आप मनसुन रितु आने से पहले पहले अपने सारी वनस्पतियां अपने सारे जो खेत खलियान हैं इनको समेट लो इनको जहां रख सकते हो निकाल लो लेकिन कुछ किसान भाई या कुछ समय की दिक्कतों के रहते कुछ लोग नहीं भी कर पात इसलिए इस मौसम में यह चीज़ें आपका फर्ज बनता है कि ना खाएं तो बेचने वाले तो बेचेंगे इसके इलावा आप कच्चे सलाद जैसी चीज़े जो होती हैं कच्ची चीज़े होती हैं एक तो इन्हें गरम पानी से साब फल सबजियों को धो कर प्रियोक करें थोड़ा नमक वाले पानी में धो करके गरम पानी करके नमक डालके उसमें धो के आप रियोक करें दूसरी बात आप कच्ची सलाद जैसी जो चीज़े हैं कम खाएं रात को तो बिलकुल न खाएं और अगर सुबह दिन के समयंबे भी खाएं तो इसमें थोड़ा सा ऑलिव जैसी कोई चीज डाले और थोड़ा हलका फुलका इसम को अगर चाहें तो स्टीम भी कर सकते हैं एक आद मिनट के लिए तांकि इसमें रोग रहने की संभावनन रहे और फिर आप इस मौसम में मौनसून के रितूब में वर्शात के दिनों में दूद, दही, छाच, पनीर या दूद से बनी हुई चीजें, एक बिमार लोग तो बिलकुल बंद कर दें, दूसरा अगर आप स्वस्त हैं तो भी आप बहुत कम मात्रा में लें, जब धूप निकली हो तब दही लें, अथवा बारिश के समय में दही न लें, छाच न लें, और इस तरह का ये ध्यान क्योंकि कफ बहुत बढ़ता है शरील में मौनसून के आने पर, तो सब कुछ ही बढ़ता है लेकिन इन दूद की चीजों से फिर चाश आदी से या दही आदी से फिर और बढ़ने की संभाव न होती है, तो ये कुछ दिन की बात होती है, आप परेज भी करने तो बहुत अरथाए हैं, रिवाज हैं, अलगले तरह की चीजे खाने के, आप खा ये कभी कभी अनंद लीजिए उनका, लेकिन राजमा, सफेद चना, कडी चावल, आलू, मतर, जों, उड़द, की दाल और करेला जैसी करेला खुशक है, खुशक चीजों का भी परोग कम करना होता है, राजमा, जिसकी मैंने भी बात की, तो इन चीजों में भी आप वायू की अधिकता होती है, राजमा, लू, मतर, रादी में, तो इन चीजों का भी परोग आप कम करें, बरसात के दिनों में, और फिर बात कर लेते हैं कि किन का परोग ज़्यादा करना, देखो सामानी आहार जो हम बाकी बचता है, इसके इलावा सब खा सकते हैं, इसमें अगर आप तुलसी का सेवन नित्य करें, वर्षात के रितों में खास, वैसे तो वर्ष भर लेनी चाहिए, लेकिन अगर वर्षात के रितों में, आप सब परिवार को तुलसी और गिलोए देते हैं, तो ये आ बहुत अच्छा होता है तुलसी और गिलोई हलाकि जब आपको बहुत जादा श्लेमा म्यूकस बने खांसी हो कफ हो हम कफ इंगलिश वाला ने हिंदी में कफ बोलते हैं जिसमें आपके अंदर म्यूकस बढ़ जाता है बाडी में वाटर रेटेंशन हो जाती उसको हम कफ बोल अटेक करती हैं तो ये चीजे आपको बचाएंगी और इसके इलावा आप बाजार से भी कोई चीज खरीद कर लाएं खाने की तो उसको भी अगर ध्यान रखें अगर उसमें कई बार आप कोई अनाज खरीद कर लाते हैं उसमें भी कीडा अपने की संभावना होती है क्यों आप घर में भी अगर कोई खाद्दे चीज है अगर उसको एर टाइट कंटेनर में नहीं रखते हैं नमी से नहीं बचाते हैं तो भी उसमें कीडा आने की संभावना होती है तो उसको भी आप ढंग से उसको आप सुरक्षित रखिए समय समय पर घर में जो सामान है कमरों में कपूर जो होता है जिसको आप भीम सैनी कपूर ले लिजिए बजार से उसको आप अपने कमरों में रखिए तांकि वायू जनित रोग बहुत फैलते हैं वायू से ज़्यादा संक्रमन होते हैं तो संक्रमन आदी ना हो इसके लिए कपूर की टिकिया हरे कमरे में छोटे छोटी टिकिया एक एक दो दो टिकिया किसी कटोरे कांच के कटोरे में या किसी दिवार पे आप जाली नुमा कपड़े में बांध करके टांग दे तांग की ऐसी रोग ना फैले और जो पेशन्ट हैं बिमार रोगी हैं किसी किसी के घर में उनके सिरहाने के नीचे वहां दूप नहीं पहुंचती वो उनको अंदर के कमरे में रखते हैं अंदर के कमरों में तो दिवारों में भी जो बहुत सारे दिवारों के उपर भी नमी आ जाती है तो उसके कारण पर भी फंगस आदी रोग जो है वो पनपने की समामना रहती है और वो कभी-कभी नहीं भी नहा पाते तो उस वज़ाद से नमी की शरीर में नमी उपर आ जाती है उसके कारण भी रोग आ सकते हैं तो उनको कपूर जरूर रखिए दूसरी बात उनको भी कभी कभी नहाने के पानी में थोड़ा नीम आदी डाल करके उनकी तवचा का ध्यान और सब रखना होता है कभी कभी उनको विधूप में ले जाएं तो कपड़े गिले नमी वाले ना पहनाएं ये सब करना है और अलमारियों में आप खास कर जहां कपड़े रखते हैं वहां पे कपूर रख दीजिए जगा थोड़ी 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 दूरी पर नीम की पत्तियां थोड़ी हर लेके नीचे आगे उपर रख देंता कि इसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े आ जाते हैं घरों में तो आप इस सफाई का ध्यान हर चीज का ध्यान रखना होता है काफेलर जी से बचाने के लिए फिर जो पोचा आप लगाते हैं घरों में उसमें थोड़ा सा सैंधा नमक रोक सोट जिसको बोलते हैं गुलाबी नमक वो डाल करके गोमुत्र डाल करके गोमुत्र ताजा हो जाए या किसी फार्मेसी का बनाया हुआ कंपनी का पैक किया हुआ उसको आप पोचे में डाल करके पोचे में नीम का अर्क या तेल ऐसी चीज़ें मिला करके आप पोचा लगाएं घर में तो ताकि आपकी घर में ये चीजे ना आएं और फिर बारिश में भीगने का बहुत शौंक होता है सबको कभी-कभी भीग सकते हैं लेकिन बहुत जादा भीगने से वाइरल हो सकते हैं अलतरा-तरा के भी बारियां आ सकती हैं इसलिए आती ना करें भीगते योग नहीं करना है, हलाकि कभी-कभी तो योग लोग बारिश के पास बैठ करके करते हैं, जब बारिश हो रही होती है तब आप प्रणयाम आदी का भी प्रहेज रखें, क्योंकि इन उसके साथ नमी भीतर जाने का डर रहता है तो नमी भीतर ना जाए, तब आप बारिश की रितुमें, जब वर्शात हो रही है, तब आप योग प्रणयाम भी ना करें, हलके फुलके वयाम कर सकते हैं, सुर्णमसकार कर सकते हैं लेकिन ब्रीधिंग वाले वयाम थोड़े कम करें, हो सके तो पानी में भी किटानू आ जाते हैं, इसलिए पानी को भी उबाल कर, छान कर, पीए सब, और पानी की टंकी में उपर आप एक छोटी टिक्या कपूर की डाल सकते हो ताकि पानी सुरक्षित रहे खुले में पानी खुला एक जगा पे कहीं परिकठा ना हो कूलर आदी का प्रयोक कम करो जिसमें पानी डाल करके हम चलाते हैं कूलर को हवा के लिए तो वो भी नमी अंदर छोड़ते हैं, जिससे की रोग जादा, क्योंकि नमी का मॉइस्चर का तो सीजन है न, तो अगर आप जादा मॉइस्चर में रहेंगे और ज्यादा मॉइस्चर create करेंगे आजपर, तो फिर आप बिमार होंगे ही होंगे, फिर आप को कोई रोक नहीं सकता, फिर आप कहेंगे मुझे हर बार attack हो जाता है, तो जिनको cuff sinus allergy का attack हो जाता है उनको भी बड़ा ध्यान रखना होता है, दमा की शिकायत है कई लोगों को, तो ऐसे सब अटैक वाले जितने भी हैं, काफ साइनस इलर्जी वाले जो पेशेंट हैं, उनको इस मौसम में कपूर की टिक्या कपड़े में बांध करके सुंगनी चाहिए, दस पंदरा बार, दस प गंटे बाद ऐसा, दिन में पांच साथ बार ऐसे सांस, कुछ सांस ले सकते हैं, तांकि इससे वो उनकी जो अटैक हैं, वो थोड़े शान्त हो जाएंगे, ये बहुत सारी जानकरियां, जो मैंने आपको दी वर्शात के रितु के संदरब में, इसको आप औरों को भी बजर्गों का जो बताया हुआ ये टेकनिक्स हैं, जिससे कि हम स्वस्त रह सकें, औरों को भी हम स्वस्त रहने में उनकी मदद कर सकें, तो मेरा प्रयास रहेगा आगे भी, कि आपको मैं ऐसी जानकर ये अलग अलग हमारे जो गरंतों की, या मेरे अनभवों की, या मुझे जो गुरूं से मिला, बड़े बजर्गों से सीखने को मिला, वो सब मैं आपको बता सकूँ, तो आप बने रहे हमारे साथ, आज के लिए इतना ही, नमस्कार है